तो सबसे पहले आप लोग ये क्वेश्चन देखो। ये क्वेश्चन आपसे NTPC Exam 25 January को सेकेंड शिफ्ट में पूछा गया था और ये क्वेश्चन आपसे Remainder Theorem के कॉन्सेप्ट पर डिविजिबल का क्वेश्चन आपसे पेपर में पूछा गया था, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। और हालांकि मैं बता दूं, आपके सेम डे में शिफ्ट वन में डायरेक्ट आपसे Remainder Theorem का ही क्वेश्चन पूछ लिया था। तो अभी मैं आपको जो Remainder Theorem के जो कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, या डायरेक्ट रिमाइंडर निकालने को बोल रहा है, या तो फिर डिविजिबल के फॉर्म में जो क्वेश्चन पूछ रहा है, उसका कॉन्सेप्ट मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। और हालांकि इससे पहले भी दिनों में आपसे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, जैसे कि आप देख सकते हो 18 January को शिफ्ट वन में पूछा गया था ये आपका। तो अभी जिनके आने वाले दिनों में पेपर है, तो एक बार ये कॉन्सेप्ट आप लोग देख लो कि किस किस फॉर्मेट में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ताकि आपसे क्वेश्चन एग्जाम में किसी भी तरीके से, चाहे डिविजिबल के फॉर्मेट में पूछे या फिर Remainder Theorem डायरेक्ट डायरेक्ट पूछे, आप उस वक्त आसानी से बना लोगे। ठीक है, तो यहाँ पर अच्छे से चीजों को समझने की कोशिश करना, केवल बहुत सिंपल सा चीज भी है। ठीक है, देखो कोई भी नंबर, ठीक है, ये Remainder Theorem का कॉन्सेप्ट है। कोई भी नंबर जब आपका a to the power n plus b to the power n के फॉर्मेट में जब कोई नंबर होता है, वेयर n is विषम संख्या, यानी n जब आपका ऑड नंबर हो, तो इसका मैंने क्या बताया था कि जब भी कोई number a to the power n plus b to the power n के फॉर्मेट में हो और n आपका जब विषम संख्या हो, तो इसका एक फॉर इसका एक फैक्टर a plus B होता है। बोलो ये मैंने बताया था कि नहीं बताया था? यानी इसका एक गुणनखंड a plus B होगा ही होगा, यानी ये वाले नंबर को a plus B divide करेगा ही करेगा। क्लियर? उसी तरीके से जब आपका n सम संख्या के हो, यानी जब आपका n even number हो, तब इसके कोई भी फैक्टर नहीं होते हैं, ना तो a plus B factor होता है और ना ही आपका a minus B factor होता है। यानी इसका मतलब क्या है कि अब उसके कोई दूसरा फैक्टर होंगे, मगर a plus B और a minus B उसके फैक्टर नहीं होंगे। क्लियर? उसी तरीके से ये तो हो गया प्लस में, अगर अब बात करेंगे माइनस में, जब आपका number a to the power n minus b to the power n के फॉर्मेट में जब आपका कोई नंबर हो और n उसी तरीके से जब विषम संख्या हो, ठीक है, विषम संख्या हो, तब इसके एक फैक्टर a माइनस बी आपके होते हैं। ठीक है, यानी ये जो a माइनस बी होगा ये इसको कंप्लीटली डिवाइड करेगा, यानी इसका एक गुणनखंड a माइनस बी होगा ही होगा। उसी तरीके से जब आपका n इवन नंबर हो, यानी सम संख्या हो, तब इसके दो फैक्टर होते हैं, a plus B और a माइनस बी। कहने का मतलब ये है तो उसके दो फैक्टर तब आपके जरूर a plus B और a माइनस बी होंगे ही होंगे, और भी फैक्टर होंगे मगर ये दो फैक्टर जरूर होंगे ही होंगे। क्लियर? तो बस ये चार कॉन्सेप्ट आपको चीजों को समझना है। ठीक है, और हालांकि मैं बता दूं जो डिविजिबल या फिर Remainder Theorem पर जो क्वेश्चन बनते हैं, ये इसका तो यूज होता ही नहीं है, ना के बराबर है। ठीक है, तो ये तीन चीज को अगर आप समझ के चलोगे कि जो भी क्वेश्चन अगर आप देखोगे तो बेसिकली इसी फॉर्मेट में आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा रहा है।
क्लियर है? अब कैसे आपको सॉल्व करना है ये चीज मैं आपको बता देता हूं। और देखो ये कुछ याद करने में भी कोई बड़ा चीज नहीं है। आप फॉर्मूला बेसिकली अगर आप जानते होंगे a cube plus b cube या a cube minus b cube या a square minus b square या फिर a square plus b square, तो ये चीज आप बहुत आसानी से याद भी कर लोगे, ठीक है। जैसे कि मैं आपको याद करने का तरीका भी आपको समझा सकता हूं। अगर आप कभी एग्जाम हॉल में कंफ्यूज हो गए कि इसका कौन सा फैक्टर होगा, तो आप इस तरीके से भी आप जज कर सकते हो कि जैसे कि ये फॉर्मूला आपका a cube plus b cube का फॉर्मूला होता क्या है, a plus b a square minus a b plus b square. तो यहां पर आप देखो ना, ये नंबर आपका ए प्लस बी आपको जो दिख रहा है, इसके पावर में क्या है, आपका एक विषम संख्या है, यानी आपका एन क्या है, ऑड नंबर है, तो इसका एक फैक्टर ए प्लस बी हुआ या नहीं हुआ, हुआ ना। तो इसी तरीके से आप याद कर सकते हो। तो उसी तरीके से a cube minus b cube का क्या हो जाएगा फॉर्मूला आपका, ए माइनस बी होगा ही होगा, यानी इसका भी एक फैक्टर आपका ए माइनस बी होगा ही होगा। मैंने आपको यही चीज तो बताया कि जब आपका a to the power n minus b to the power n हो और एन आपका जब विषम संख्या हो तो इसके एक फैक्टर ए माइनस बी होते ही होते हैं। फॉर्मूला बात बाकी आपको तो ये देखो, ये भी इसका फैक्टर ही होंगे, मगर ये चीज तो आपको जरूरत नहीं है। बात को समझ आ रहा है मैं क्या कहना चाह रहा हूं। उसी तरीके से जब आपका a square plus b square हो, ध्यान से देखो ये प्लस में है और आपका एन क्या है, एक आपका इवन नंबर है यानी सम संख्या है, तो आप मुझे बताओ इसका फॉर्मूला आप जानते हो क्या? नहीं जानते हो। तो इसलिए इसका ना तो ए प्लस बी और ना ही ए माइनस बी इसका फैक्टर होता है, तभी तो हम लोग इसका कोई फैक्टर नहीं बोलते हैं। अब उसी तरीके से एक आपका बच गया a square minus b square, तो ये हम सभी लोग जानते हैं इसका फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो इसलिए जाके इसके दो factor minimum a plus b और ए माइनस बी होंगे ही होंगे। तो ये जो सारा कुछ जो निकल के आता है ना, तो ये सब इसी चीज से निकल के आता है आपके पास। क्लियर? तो इस तरीके से भी आप चीजों को बहुत अच्छे तरीके से रिमाइंड कर सकते हो। उम्मीद करता हूं चीजें अब आप सभी लोगों को समझ आ चुका होगा। तो मैं इस चीज को यहां पर भी आप लोगों के लिए लिख चुका हूं, आप लोग इसको देख के स्क्रीनशॉट रख सकते हो, ठीक है। एक दो बार आप देखोगे तो खुद ही आपको याद हो जाएगा। ये एक्स मतलब मैंने काट दिया कि ये इसके फैक्टर नहीं होंगे, ना तो ये इसके फैक्टर होंगे, ना ये इसके फैक्टर होंगे, ना यहाँ पास, ठीक है। क्लियर? चलो अब हम लोग क्वेश्चन में सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन को देखेंगे और चीजों को समझेंगे, ठीक है। जो क्वेश्चन आपके पेपर में पूछे गए थे, जैसे कि अब इसी क्वेश्चन को अब आप लोग ट्राई करने की कोशिश करो, आप खुद आसानी से बना लोगे। ये नंबर आपको दे रखा था और आपसे बोला था कि ये नंबर किससे डिविजिबल होगा, और ये आपके सेम ऑप्शन आपको दिए गए थे पेपर में। तो अब मुझे बताओ 47 के पावर में 25 है, माइनस वन के पावर में मैं 25 लिख सकता हूं, कुछ कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि वन के पावर में आप कुछ भी लिख दो कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब ध्यान से देखो ये n हो गया कि नहीं हो गया, और n आपका क्या है, ऑड नंबर है, और ये माइनस वाला है। तो मैंने आपको क्या बताया था, जब a to the power n minus b to the power n, जब a to the power n minus b to the power n हो और n जब आपका ऑड नंबर हो तो इसका एक फैक्टर क्या होता है, a minus B होता है। बोलो मैंने बताया कि नहीं बताया? यानी इसका मतलब सैंतालीस से एक जाएगा छियालीस, यानी इस नंबर को 46 डिवाइड करेगा ही करेगा किसी भी कीमत पर।
तो अब इसका मतलब समझ आया, इस नंबर को 46 इसका गुणनखंड है और ये इसको कंप्लीटली डिवाइड करेगा। अब आप ऑप्शन देखोगे तो आपको ऑप्शन 46 नहीं दिख रहा है, मगर मैं आपको बता दूं, आप जानते होंगे अगर ये नंबर, ये 46 अगर इस पूरे नंबर को डिवाइड कर सकता है तो इसका मतलब 46 के जितने भी गुणनखंड होंगे वो सारा नंबर इसको डिवाइड करता होगा। बोलो करेगा कि नहीं करेगा? जरूर करेगा। तो अब आप समझ सकते हो कि यहां पर अगर आप ऑप्शन में देखोगे तो 23, 23 क्या है, 46 का गुणनखंड है कि नहीं गुणनखंड है? तिरालीस, तेईस गुना दो छियालीस होता है, तो इसका मतलब इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 1। बोलो क्लियर है? यानी अगर ये नंबर इसको डिवाइड कर रहा है तो आपको इसके ऑप्शन में कुछ भी दे सकता था, तो ये नंबर अगर इसको डिवाइड कर रहा है तो इसके जितने भी फैक्टर होंगे यानी इसके जितने भी गुणनखंड होंगे वो सारे गुणनखंड इस नंबर को डिवाइड करेगा। तो इसका मतलब इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1। क्लियर? उम्मीद करता हूं चीजें अब आपको बेहतर तरीके से समझ आ चुकी होगी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। ये आपका एक क्वेश्चन, ये भी डिविजिबल से ही क्वेश्चन था, ये तो नॉर्मल क्वेश्चन है जो कि आपका 24 तारीख को ही पूछे गए थे, तो ये मैंने रख दिया केवल ऐसे ही। यहां पर आपको n का वैल्यू बताना है, पॉजिटिव इंटीजर है। आप इसको सॉल्व कर सकते हो, 7 से डिवाइड करके देख लो, k का मिनिमम वैल्यू बताना है, तो आप चाहो तो ऐसे सॉल्व कर लो या फिर इसको थोड़ा सॉल्व करके भी आप सॉल्व कर सकते हो। क्योंकि मैं यहां पर देख पा रहा हूं 48 के प्लस 3 है, अगर आप 48 को 7 से डिवाइड करोगे तो आपको रिमाइंडर क्या मिलेगा, सात छह बिरालीस, यानी आपको 6 के रिमाइंडर मिलेगा ही मिलेगा, यानी 6 मिलेगा, यानी 6 के हो गया और प्लस 3 था आपके पास। अब आप यहां से जल्दी जल्दी के का वैल्यू चेक कर सकते हो, आप चाहते तो यहां से भी चेक कर सकते हो, बट ये थोड़ा कैलकुलेशन बड़ा हो जाएगा, ये छोटा नंबर बन गया। तो अब आप के का वैल्यू पुट कर लो, तो के का वैल्यू जब हम लोग 1 रखेंगे तो क्या हो जाएगा, छह एकम छह और छह तीन नौ, नौ को 7 से डिवाइड करेंगे तो क्या डिवाइड होगा, नहीं होगा, यानी 1 इसका होगा नहीं है के का वैल्यू। फिर के का वैल्यू 2 रखेंगे, छह दो बारह, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह डिवाइड होगा, नहीं होगा। फिर के का वैल्यू 3 रखेंगे तो छह तीन अठारह और अठारह तीन इक्कीस, यानी इक्कीस आपका 7 से डिवाइड हो जा रहा है, तो इसका मतलब के का वैल्यू 3 होगा जो कि आपका मिनिमम है वैल्यू, तो आंसर हो जाएगा 3। क्लियर? तो ऐसे भी सॉल्व कर सकते थे ये। अब ये क्वेश्चन को आप लोग खुद से ट्राई करो, रिमाइंडर थ्योरम जो कॉन्सेप्ट अभी मैंने आपको बताया, आपको रिमाइंडर बताना था, यहाँ पास आपको वही चीज करना था जो चीज अब देखो क्वेश्चन का नजरिया होता है, अपने आप कैसे देखते हो क्वेश्चन को, आप इसको और भी अलग तरीके से बना सकते हो, ठीक है, आप इसको और भी अलग तरीके से बना सकते हो, बट जो मैंने बताया चीज आप उससे भी बना सकते हो। देखो यहाँ पर 1 का पावर में मैं 13 लिख सकता हूं, तो आप बोलोगे हाँ लिख सकता हूं, क्योंकि 1 का पावर में कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब आप ध्यान से देखो, यहां पर भी एन थर्टीन हो गया, यहां पर भी एन थर्टीन हो गया, और आपका एन क्या है, एन क्या है आपका ऑड नंबर है, और बीच में क्या है प्लस है, तो इसका मतलब इसका एक फैक्टर क्या होगा सेवन प्लस वन, यानी एक गुणनखंड इस नंबर का क्या होगा 8 होगा ही होगा। अब आप डायरेक्ट चेक कर सकते हो कि 8 को अगर हम 6 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर मेरा क्या बचता है, 2 ही बचेगा। बताओ इसका आंसर 2 हो जाएगा, बात खत्म। तो ये सब आपके ऊपर होता है कि आप चीजों को कैसे देख रहे हो, ठीक है।
बात बाकी रिमाइंडर थ्योरम से भी आप सॉल्व कर सकते हो। सात को जब आप छह से डिवाइड करते हो तो रिमाइंडर मेरा वन ही बचता है, तो वन के पावर में थर्टीन प्लस वन, तो ऐसे भी घुमा फिरा के टू ही आता है। बट जो चीज मैं आपको बताना चाहता हूं आप उससे भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अब ये क्वेश्चन को देख सकते हो जो कि कल के शिफ्ट में पूछा गया था, सेकंड शिफ्ट में। अब आपके पेपर में पूछे गए थे कि ये नंबर किससे डिविजिबल है, तो आप देख सकते हो यहाँ पर पावर क्या है, सेम है आपको, और जो कि पावर क्या है आपका ऑड नंबर पावर है, तो इसका एक फैक्टर क्या होगा, इसका एक फैक्टर क्या होगा, 41 प्लस 43। तो इसका मतलब ये नंबर जो है, ये नंबर किससे डिवाइड होगा, चौरासी से डिवाइड होगा, चौरासी से डिवाइड होगा। अब आप ऑप्शन चेक करोगे कि नंबर में आपका ऑप्शन में 84 है या फिर 84 का कोई गुणनखंड है। बात को समझे, मैंने क्या बताया, ये नंबर तो इससे डिवाइड होगा ही होगा, साथ में इसके सभी गुणनखंड से भी डिवाइड होगा, तो जो भी आपका ऑप्शन में हो वो आपका आंसर हो जाएगा। कभी-कभी एग्जाम में क्वेश्चन आपको अलग तरीके से घुमा दे देगा, बोल देगा कि कौन से इसके मतलब कौन सा नंबर इससे डिविजिबल नहीं है, तो आपको ऑप्शन में कुछ भी दे देगा, तो आप चेक कर लोगे कि कौन इसका फैक्टर नहीं है। बात समझ रहे हो? तो इसी तरीके से आपके एग्जाम में क्वेश्चन घुमा घुमा के दिए जाते हैं। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन मैंने आपके लिए रखा है, अब आप लोग इसको खुद से एक बार ट्राई करो, ठीक है। जैसे कि इसी वाले क्वेश्चन में देखो यहाँ पर क्या बोला, द रिमाइंडर, आपको रिमाइंडर बताना है, शेषफल बताना है कि अगर इस नंबर को जब हम लोग 19 से डिवाइड करेंगे यानी 19 से भाग देंगे तो शेषफल क्या आएगा, बता दो जल्दी से। देखो पावर में क्या है, सबसे पहले पावर देखो 23 23 और ये 15 है, ये 23 है, चलो सही है। अब देखो पावर में आपका क्या है, ऑड पावर है और प्लस है, तो इसका एक फैक्टर क्या होगा, 15 प्लस 23 होगा। अब जब आप इसको ऐड करोगे तो क्या आएगा, 38 आएगा, और 38 को जब आप 19 से भाग दोगे तो यानी ये तो कंप्लीटली आपका डिवाइड हो जा रहा है, यानी दो बार में कंप्लीटली डिवाइड हो रहा है, तो इसका मतलब शेषफल क्या बच रहा, कुछ नहीं बच रहा, जीरो, बात खत्म, समझे। अब इस क्वेश्चन को भी ट्राई कर सकते हो जल्दी से, केवल आपका डेटा बड़ा हो गया आपका, यहां पर आप सॉल्व कर सकते हो। फिर से वही है, ये नंबर है, अगर 32 से विभाजित करेंगे तो शेषफल क्या बचेगा। तो फिर से देखो यहां पर नंबर क्या 127 है और ये 97 और ये 97 का पावर में 97 है, तो पावर में क्या है आपका, ऑड पावर है। जब ऑड पावर होता है तो मैंने क्या बताया था, इसका एक फैक्टर 127 प्लस 97 होंगे ही होंगे। अब आप इसको ऐड करोगे तो सात सात चौदह नौ, सात सात चौदह नौ दो ग्यारह एक बारह और एक और दो, यानी 224 होगा। अब 224 को 32 से भाग दोगे तो ये तो पूरा कंप्लीटली सात बार में काट दे रहा है, यानी रिमाइंडर यहां भी क्या बच जा रहा है, जीरो बच जा रहा है। क्लियर? तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन को डील करना होता है। अब एक चीज मैं और आपको चीज शेयर करता हूं, यहां पर भी आप लोग देखो क्वेश्चन को। अब देखो यहां पर एक चीज मैं समझाना चाहता हूं, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन को रखा है। यहां पर भी वही बोला है कि इसके ये जो नंबर है ये किससे एग्जैक्टली डिविजिबल होंगे, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप बता दोगे। अब एक चीज ध्यान देना, कभी-कभी क्वेश्चन में आपको घुमाने के लिए क्या करता है, ये इस तरीके का नंबर आपको यहां पर दे रखा है 49, ठीक है, 49 और यहाँ पर वन दे रखा है, तो आप तो जानते हो कि वन के पावर में हम कुछ भी कर दे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर इस क्वेश्चन में अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखोगे तो ये पंद्रह पावर तो ठीक है, वन के पावर में पंद्रह हो गया। कभी कभी क्या करता है यहाँ पर ये नंबर जो आपको दे रखा है ना 49, ये भी ब्रेक होता है नंबर, यानी ये नंबर भी आप ब्रेक कर सकते हो। कैसे ब्रेक कर सकते हो, तो सात के पावर में दो और उसका पावर में था पंद्रह। बात को समझ रहे मैं क्या कहना चाह रहा हूं, यानी ये क्वेश्चन को अगर आप थोड़ा सा अलग नजर से देखोगे ना तो सात के पावर में थर्टी माइनस वन के पावर में थर्टी कर दो, घुमा फिरा के क्वेश्चन आपका वही से वही बन गया, बट रिजल्ट में कोई फर्क नहीं आने वाला है। बात समझ रहे हो, रिजल्ट में कोई फर्क नहीं आने वाला है, तो ऑप्शन के हिसाब से आप उस वक्त समझोगे कि क्या आपको करना है। समझ आ रहा है मैं क्या कहना, क्या, कहना क्या चाह रहा हूं। अब आप देख सकते हो माइनस में है, यहां भी ऑड पावर आ रहा है, ऑड पावर आ रहा है, यहां पर आपका इवन पावर आ रहा है। इवन पावर मतलब समझे, इसका दो फैक्टर कौन कौन सा होगा, एक सात प्लस एक आठ होगा, ठीक है, सात प्लस एक आठ होगा और एक सात माइनस एक छह होगा, या क्योंकि इसके दो फैक्टर होते हैं, याद कीजिएगा दो फैक्टर होते हैं, यानी इसके दो फैक्टर आठ गुना छह अड़तालीस होंगे ही होंगे। अब उसी तरीके से अगर आप इसी क्वेश्चन में यहीं पर अगर आप सॉल्व करते तो आपको पता है इवन आपका ऑड पावर है यानी विषम पावर है, तो इसका एक फैक्टर क्या होता है 49 माइनस वन होता है, तो 49 माइनस वन कितना हो जाएगा 48। तो आप ध्यान से देखो इसके दो गुणनखंड आठ और छह हो रहे कि नहीं हो रहे, समझ आया? घुमा फिरा के दुनिया गोल है, वैसे क्वेश्चन भी गोल है, घुमा फिरा के आप वहीं पर आ जाओगे। तो इसका आंसर कुछ भी हो सकता था, 48 हो या फिर 48 के कोई भी गुणनखंड आपके हो सकते थे। क्लियर? तो इस तरीके से क्वेश्चन में देख लेना, आपको घुमा के दिया जा रहा है या फिर डायरेक्टली दिया जा रहा है। अभी तक तो पेपर में डायरेक्टली ही बना है आपके पेपर में। अब एक क्वेश्चन इसको भी जल्दी से देख लो। अब आप इस क्वेश्चन में भी देख सकते हो, अब यहां पर वन नहीं है, अब आप कैसे बनाओगे, बना लोगे, अगर आप चीजें समझ चुके हो तो आप आसानी से बना लोगे। ये नंबर किससे डिवाइड हो सकता है, तो अब आप देखोगे कि 31 का पावर में 20 है, अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो 2 के पावर में 10 है, मगर यहां पर पावर क्या है 20 और यहां पर पावर है 10, तो पावर तो आपका सेम होना चाहिए था। तो कैसे सेम करेंगे, तो जी हाँ आप सही सोच रहे हो, 31 का एक स्क्वायर करके और यहां पर पावर हम आपका क्या कर देंगे 10 कर देंगे, क्योंकि 10 गुना 2 20 हो जाएगा। इस तरीके से तो हम लोग कर ही सकते हैं ना। समझ आ रहा है मैं क्या कहना क्या कहना क्या चाह रहा हूं। अब आप ध्यान से देखो 31 का स्क्वायर कितना होता है 961, यानी क्वेश्चन अब आपका कुछ इस तरीके से बन गया है आपका। तो अब मुझे एक सेकंड, तो अब मुझे बताओ अब पावर आपका क्या हो गया, इवन नंबर हो गया, सम संख्या हो गया। अब जब सम संख्या जब आपका पावर हो चुका है तो हम मैंने क्या बताया था, जब सम संख्या आपका पावर हो गया तो इसके दो फैक्टर होंगे, यानी 961 प्लस दो यानी नौ भी होंगे और इसके एक फैक्टर 961 माइनस दो 959 भी होंगे। यानी अब ऑप्शन में इसके कोई भी गुणनखंड आपके ऑप्शन में हो सकते हैं। क्लियर? उम्मीद करता हूं चीजें सभी लोगों को समझ आ रही होगी बेहतर तरीके से। तो इस इस तरीके से भी आपको क्वेश्चन को डील करते हुए चलना होता है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ये भी क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो। यहाँ पर ये नंबर है और देख लो कि बोला है कि ये नंबर किससे डिविजिबल है, तो जल्दी से बता दो। देखो 32 को तो आप देखो यहाँ पर 17 देखो 17 को तो ब्रेक ही नहीं कर पाओगे और पावर आपका सेम है, तो मतलब कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अब आप देखो माइनस है और पावर में क्या है, इवन पावर है, तो इवन पावर है तो क्या करते हैं हम लोग, एक फैक्टर इसका 32 माइनस सत्रह होगा और एक फैक्टर 32 प्लस सत्रह होगा। ध्यान दीजिएगा, तो एक इसका रिजल्ट क्या आ जाएगा, तो 32 से 17 जाएगा तो 15 बच जाएगा और यहाँ 32 में 17 जोड़ोगे तो उनचास बच जाएगा, यानी इसके दो फैक्टर 15 और उनचास जरूर होंगे ही होंगे, साथ में और भी कुछ फैक्टर होंगे मगर ये दो फैक्टर जरूर होंगे ही होंगे, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा, 49 भी हो जाएगा और 15 भी हो जाएगा, यानी इसका correct answer option number third. Clear? तो अब मैं उम्मीद करता हूं चीजें अब आप लोगों को बेहतर तरीके से समझ आ चुकी है। अब इस तरीके से क्वेश्चन आपके बनेंगे तो मुझे लगता है अब आप छोड़ोगे नहीं। तो चलो अब मैं देखना चाहता हूं कि आप लोग वाकई में ये चीज को समझे हो या नहीं समझे हो। तो चलो मैं एक क्वेश्चन देता हूं जो कि आप लोगों के लिए होमवर्क क्वेश्चन है। आप लोगों को क्वेश्चन थोड़ा केवल हल्का घुमा दिया गया है, आप लोग मुझे इसका आंसर कमेंट करके बताओगे कि एन क्या होगा, ठीक है, ऑड नंबर या इवन नंबर या प्राइम नंबर या नेचुरल नंबर, यानी विषम संख्या या सम संख्या या फिर आपका प्राइम नंबर, अभाज्य संख्या या फिर प्राकृतिक संख्या होगा, ठीक है। चलो उम्मीद चलिए ठीक है, तो उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स ये भी सेशन आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाइएगा और चैनल पहली दफा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं फ्रेंड किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।